हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का प्लस टू अकाउंटेंसी की क्लास में स्वागत है। हम सॉल्व कर रहे थे प्री बोर्ड एग्जामिनेशन के न्यूमेरिकल क्वेश्चंस। पिछले पार्ट्स में हमने फाइव न्यूमेरिकल क्वेश्चन सॉल्व कर लिए थे। आज हम सॉल्व करेंगे न्यूमेरिकल नंबर सिक्स, जो प्री बोर्ड एग्जामिनेशन का क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है। तो इसको पहले स्टडी करते हैं। Compute the income from subscriptions for the year 2021 from the following particulars related to a club. तो देखते हैं क्या क्या इन्फॉर्मेशन हमारे को दी हुई है। तो हमारे को इन्फॉर्मेशन दिया है एक फर्स्ट जनवरी 2021 की, इसके बाद यह थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2021। तो एक ओपनिंग डेट की है, एक क्लोजिंग डेट की है। तो सबसे पहले हमारे को दिया है आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन। तो ओपनिंग डेट का 9500 है एंड क्लोजिंग डेट का 7000 दिया है। एडवांस सब्सक्रिप्शंस ओपनिंग डेट में 2800 की है एंड क्लोजिंग डेट में 5200 की है। Subscription receive during 2021 rupees one lakh forty eight thousand nine hundred की आपके पास गिवन है। तो ये इन्फॉर्मेशन दी हुई है और आपको कहा है कि ड्यूरिंग द ईयर कितनी सब्सक्रिप्शन रिसीव हुई उसको आप कैलकुलेट करो। तो आपको मैं बता देना चाहता हूँ कि जो सब्सक्रिप्शन है ये रेगुलर इनकम होती है, रेवेन्यू नेचर की इनकम होती है और इसको इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट की क्रेडिट साइड में बताते हैं और उसमें हम बताते हैं ड्यूरिंग द ईयर कितनी रिसीव हुई, चाहे वो हमारे को मिली चाहे नहीं मिली, उन सबको क्या कर देंगे हम ऐड कर देंगे, लेकिन हम ड्यूरिंग द ईयर ही लेंगे। और ऐसी सब्सक्रिप्शन जो नेक्स्ट ईयर या प्रीवियस ईयर से रिलेटेड है उसको हम इसमें से क्या कर देते हैं, लेस कर देते हैं। और यही हमने इस टॉपिक में क्या करना है, समझना है, इस क्वेश्चन में हमने यही करना है, ठीक है। तो इसमें दो टर्में हैं, एक है आउटस्टैंडिंग, एक है एडवांस। तो आउटस्टैंडिंग का मतलब होता है कि हम मेंबर से जो सब्सक्रिप्शन है ये पेड करते हैं मेंबर, हम मेंबर से मांग रहे हैं लेकिन मेंबर हमारे को नहीं दे रहे हैं, इसका मतलब होता है आउटस्टैंडिंग, मांगने पर ना मिलना। और एडवांस का मतलब होता है कि बिना मांगे क्या हो जाना, हमारे को प्राप्त हो जाना, ठीक है। अब ये ड्यू नहीं हुई है लेकिन कोई एडवांस में ही दे देते हैं तो उसको बोलते हैं एडवांस। तो अब हम देखेंगे कि इस साल की हमारी कौन सी होगी, उनको हम ऐड कर देंगे और जिनका रिलेशन पिछले साल या अगले साल से होगा उनको हम लेस कर देंगे। तो सबसे पहले आपको मैं इसको समझा देता हूँ, फिर हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम लिखेंगे जो ड्यूरिंग द ईयर रिसीव हुई, ये दी रहती है आपको रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट में। तो जैसे इस क्वेश्चन में हमारे को गिवन है one lakh forty eight thousand nine hundred, तो सबसे पहले हम ये ले लेंगे ड्यूरिंग द ईयर कितनी हमारे को रिसीव हुई, ठीक है। और इसमें अब जो आउटस्टैंडिंग एट द एंड है, एंड जैसे हमारे को दी हुई है यहाँ पर thirty first December two thousand twenty one में, तो आउटस्टैंडिंग एट द एंड जैसे हम जो हैं अभी अपने अकाउंट क्लोज कर रहे हैं और आज की डेट में अगर आउटस्टैंडिंग है तो इसका रिलेशन इस साल से है, तो इसको हम क्या कर देंगे ऐड, क्योंकि आज हम अकाउंट क्लोज कर रहे हैं और आज आउटस्टैंडिंग है तो हम देखेंगे तो इसका रिलेशन इस साल से, तो इसको क्या कर दिया जाएगा ऐड।
और जो 9500 ये ओपनिंग है, तो ओपनिंग में जैसे हमने अभी अपने Accounts जो हैं स्टार्ट किए नेक्स्ट ईयर के लिए, ठीक है, तो जैसे हमने अकाउंट स्टार्ट किए और हम देखते हैं कि ये आउटस्टैंडिंग है, तो इसका मतलब इसका रिलेशन किससे है, पिछले साल से। तो इस साल की नहीं, इस साल तो अभी हम हमारे अकाउंट ओपन हुए, तो इसका रिलेशन पिछले साल से है, तो इसको हम क्या कर देंगे, लेस, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में 7000 जो है वो ऐड हो जाएगा क्योंकि इसका रिलेशन इस साल से है, और 9000 जो 500 रुपीज़ है उसका रिलेशन पिछले साल से, तो क्या हो जाएंगे, लेस। इसके बाद अब हम चल जाते हैं एडवांस में। तो एडवांस में अगर हमारे को कोई ओपनिंग डेट में दे देता है, जैसे ओपनिंग डेट में हमारे को मिल गई है 2800 रुपीज़, ठीक है, तो जैसे हमने अकाउंट अपना जो है अकाउंटिंग ईयर हमने स्टार्ट किया और किसी मेंबर ने हमारे को दे दिया, तो उसने दिया हमारे को इस साल में, तो उसको हम ऐड कर देंगे। और अगर हम जो है अपने अकाउंट क्लोज कर रहे हैं आज और कोई मेंबर आता है वो एडवांस देने की कोशिश करता है कि लो जी एडवांस, जैसे इस क्वेश्चन में दिए हैं 5200 रुपीज़, तो इनका रिलेशन किससे है, इनका रिलेशन है नेक्स्ट ईयर से, ठीक है। तो ये एडवांस दे रहा है अगले साल के लिए, तो इनको क्या कर दिया जाएगा, लेस। और फिर हम जो है जो हमारे को रिसीव ड्यूरिंग the year हुई सब्सक्रिप्शंस, उसमें जो ऐड है उनको हम ऐड करेंगे, जो लेस है वो लेस करेंगे और हमारे पास आ जाएगी subscription income during the year. तो ऐसे हम करेंगे। अब हम करते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम लिख देंगे जैसे सॉल्यूशन जो भी इसका नंबर है, और एक हम जो है फॉर्मेट बनाएंगे पर्टिकुलर्स, और अमाउंट हम लिख देंगे रुपीज़ में और अमाउंट रुपीज़ में। सबसे पहले हम लिख देंगे subscription receive during the year, तो one lakh forty eight thousand nine hundred जो क्वेश्चन में दिया उसको हम लिखेंगे, और जो ऐड ऐड वाली हम ऐड करेंगे जिनका रिलेशन इस साल से है, तो ऐड कर देंगे आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शंस थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2021 की, तो इसका रिलेशन इस साल से है तो 7000 ऐड हो जाएगा। एंड ऐड कर दिया जाएगा जो एडवांस मिल गया हमारे को शुरू में ही, एडवांस सब्सक्रिप्शंस फर्स्ट जनवरी 2021, तो ये जो ग्रीन, अ, इंक में जो लिखे हुए हैं ये क्या हो जाएंगे, ऐड। तो ऐड करने के बाद हम इनको, अ, लाइन लगाएंगे, तो 7000 में 2800 जब ऐड करेंगे हम तो ऐड कितना हो जाएगा हमारा 9800 रुपीज़। अब लेस क्या क्या किया जाएगा, आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शंस फर्स्ट जनवरी 2021 की जो 9500 की है, इनको हमने विद इन ब्रैकेट रखा हुआ है, एंड लेस कर देंगे एडवांस सब्सक्रिप्शन थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2021 की, क्योंकि इसका रिलेशन किस साल से है, नेक्स्ट ईयर से। तो जो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन बिगिनिंग थी इसका रिलेशन पिछले साल से था, इसलिए हमने इसको निकाल लिया, और जो एडवांस मिल रही है हमारे को क्लोजिंग डेट में उसका रिलेशन अगले साल से है, तो इसको भी क्या कर दिया हमने, निकाल लिया। तो एक लाइन लगाएंगे, तो लाइन लगाने के बाद जब हम 9500 में 5200 ऐड करेंगे तो 14,700 क्या हो जाएगा, लेस। तो जब हम one lakh forty eight thousand nine hundred में नाइन थाउजेंड एट हंड्रेड को ऐड करेंगे और उसको ऐड करने के बाद उनमें से फोर्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड को लेस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा वन लाख फोर्टी फोर थाउजेंड। तो ये हमारे पास आ गई subscription income during the year. तो ये हो गया subscription to be credited to income and expenditure account rupees one lakh forty four thousand. तो इसको इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट की क्रेडिट साइड में बताया जाएगा। तो आज के इस पार्ट में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Thank you.